फिर राजस्तान में बुजुर्द नेतत वर्से युवा नेतत एक संकर शुरू हो गया मौनलाद सुखाड़य उसकी अगवाई कर रहे थे मौनलाद सुखाड़य के साथ मानिकेलाद वर्मा हो गए मेवाड की वाज़े से और बहुत सारे युवा तुर्क हो गए जो युवा तुर्क बाद में इंद्रा गांदी की जमाने नारा सामने है दरसा शुरूआत राजस्तान में हो गए थी और मौनलाद सुखाड़य ने जेनराण व्यास को चुनती थी जेनराण व्यास नहीं जीत पाए मौनलाद सुखाड़य मुख्यबंती बने उसके बाद और सत्रा साल तक मौनलाद सुखाड़य ने राज किया राजस्तान के लोकतांतिक इतियास में सबसे ज़्यादा समय तक राज करने वाले मुख्यमंति बने मौनला सुखारिया 62 में चुईनी उंदुवा था उसके बाद भी कॉंग्रेस जीती 67 में तृशंगू विदान सबा आ गई और 114 दोगों के विदान सावा में कॉंग्रेस 90 तक नहीं पहुँच पाई पूर्ण बाबन नहीं मिला लेकिन सबसे बड़ी पार्टी कॉंग्रेस थी उस वक्त देश में समयुक्त विदायक दल समविज सरकार जिसको बोलते हैं वो दौर चल पड़ा